Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए current affairs 2018 के टॉप क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए इस वीडियो को आप स्किप न करें, लास्ट तक देखें। और यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहे। यदि वीडियो आपके लिए पसंद आए, हेल्पफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी की हेल्प हो सके। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज का हमारा पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिस यूनिवर्स 2018 का खिताब कौन जीता है? दोस्तों मिस यूनिवर्स 2018 खिताब जीता है कैट्रियोना ग्रे ने, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, ये फिलीपींस की हैं कैट्रियोना ग्रे। ये बैंकॉक में प्रतियोगिता आयोजित हुई थी, तो इसमें मिस यूनिवर्स 2018 बन गई हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि ये अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य पेजेंट जीतने वाली फिलीपींस की चौथी व्यक्ति हैं, ठीक है, चौथी व्यक्ति हैं कैट्रियोना ग्रे। दोस्तों इसमें first runner up South Africa की टैमरीन ग्रीन थी और सेकंड रनर अप थी वेनेजुएला की स्टीफिना ग्यूटरेज, ठीक है। तो इतने पॉइंट आप जरूर याद रखिएगा, आपके आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण। इसके अलावा दोस्तों मिस यूनिवर्स के बारे में आपको बता दें कि है मिस यूनिवर्स मिस यूनिवर्स संगठन द्वारा आयोजित किए जाने वाले एक वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी इस प्रतियोगिता की, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। 1952 में इसकी शुरुआत हुई थी। और यहाँ पे बात करें अगर भारत की तरफ से दोस्तों, तो भारत की तरफ से यह खिताब अभी तक दो सुंदरियों ने जीत सकी है। 1994 में दोस्तों 18 साल की उम्र में सुष्मिता सेन पहली बार जीती थी, ठीक है। तो भारत की तरफ से जीतने वाली पहली मिस यूनिवर्स कौन थी? सुष्मिता सेन। और फिर दोस्तों सन 2000 में 22 साल की उम्र में लारा दत्ता ने उपलब्धि हासिल की थी। और दोस्तों दुनिया का पहला मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता आयोजित किया गया था 1952 में अमेरिका के कैलिफोर्निया में, ठीक है। तो आपको लेटेस्ट याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मिस यूनिवर्स 2018 खिताब कौन जीती है? कैट्रियोना ग्रे। और मिस वर्ल्ड अभी हाल ही में मिस वर्ल्ड का भी खिताब मिला है, तो मिस वर्ल्ड खिताब किसको मिला है? वैनेसा पोन्स डी लियोन को, ठीक है। ये मैक्सिको की है, ठीक है, वैनेसा पोन्स डी लियोन, ये भी आप नाम याद रखिएगा, ठीक है। तो ये जरूर याद रखिएगा इतने पॉइंट। चलिए फटाफट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। छिहत्तरवें वार्षिक गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में किसे सोसिल बी डोमिल डीमिल पुरस्कार दो अठारह मिलेगा? दोस्तों ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जेफ ब्रिजेस, ठीक है, जेफ ब्रिजेस, ठीक है। छिहत्तरवें वार्षिक गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में अनुभवी अभिनेता जेफ ब्रिजेस को सोसिल बी डीमिल पुरस्कार मिलेगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा दोस्तों, ब्रिजेस जो है ये 1984 में पहली बार स्टमर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए गोल्डन ग्लोब के लिए नामांकित किया गया था। तो आप याद रखिएगा। गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स के बारे में थोड़ा सा आपको बताया दोस्तों कि जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स है इसकी शुरुआत कब हुई थी? इस, इसकी शुरुआत हुई दोस्तों 1944 में, 1944 में पहली बार अवार्ड दिया गया था, ठीक है। और ये यूएस द्वारा दिया जाता है और हॉलीवुड फॉरेन प्रेस एसोसिएशन द्वारा ये आयोजित किया जाता है, ठीक है। तो आप इतना पॉइंट याद रखिएगा। वार्षिक गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में किसे सोसिल बी डेमिल पुरस्कार दो अठारह मिलेगा? ये मिलेगा जेफ ब्रिजेस को, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, फिक्की के नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं? फिक्की का फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है federation of Indian chambers of commerce and industry, ठीक है। क्या full form? Federation of Indian chambers of commerce and industries. तो ये आप याद रखिए, इसके नए उपाध्यक्ष बन गए हैं दोस्तों।
उदय शंकर, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, उदय शंकर, ठीक है, इनको उपाध्यक्ष बनाया गया है। और फिक्की के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, प्रेसिडेंट कौन है, ये भी पूछा जा सकता है आपसे क्वेश्चन। तो वर्तमान में प्रेसिडेंट है दोस्तों संदीप सोमाय, ठीक है, संदीप सोमाय जी वर्तमान में प्रेसिडेंट है। फिक्की की स्थापना कब हुई थी? 1927 में हुई थी फिक्की की स्थापना, ठीक है, 1927 में। तो ये आप याद रखिएगा, federation of Indian chamber of commerce and industries 1927 में इसकी स्थापना हुई थी। प्रेसिडेंट है वर्तमान में, अध्यक्ष है वर्तमान में कौन? संदीप सोमाय, और उपाध्यक्ष नए बन गए हैं उदय शंकर जी। तो इतने फैक्ट आपको याद रखना। फिक्की का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, ठीक है, न्यू दिल्ली में। फिर अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कहाँ पर दो नए एम्स की स्थापना को मंजूरी दी? एम्स क्या है ये? All India Institute of Medical Science, ठीक है, All India Institute of Medical Science की स्थापना को मंजूरी कहाँ पे दी गई है? तो ये दी गई है तेलंगाना और तमिलनाडु में, यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है। देखिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मदुरै तमिलनाडु में और तेलंगाना के बीबी नगर में दो नए अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, हिंदी में एम्स को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थापना को मंजूरी दे दी है। याद रखिएगा तेलंगाना और तमिलनाडु में दो नए एम्स की मंजूरी मिल गई है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2018 के अनुसार भारत को कौन सा स्थान मिला? उसे मिला है 108, एक सौ आठवां स्थान, ठीक है। देखिए दोस्तों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ग्लोबल जेंडर गैप 2018 जारी की गई है। इसके मुताबिक भारत जेंडर गैप में 108वें स्थान पर रहा है। और इसमें फर्स्ट नंबर पर कौन था, कौन सी कंट्री थी? आइसलैंड थी। ये आप जरूर याद रखिएगा, आइसलैंड थी फर्स्ट नंबर पर कंट्री, ठीक है, फर्स्ट पर थी आइसलैंड और भारत को इसमें मिला है, भारत के याद रखिएगा 108, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि इसमें जो है ग्लोबल जेंडर गैप, इसमें अंतर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अनुसार भारत स्वास्थ्य और अस्तित्व में दुनिया में तीसरे सबसे कम स्थान पर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पेटा इंडिया की पर्सन ऑफ द ईयर किसे बनाया गया है? पेटा, पेटा का फुल फॉर्म क्या है? पी ई टी ए, क्या है PETA? People for the ethical treatment animals, ठीक है। तो इसको बनाया गया दोस्तों सोनम कपूर को, अभिनेत्री सोनम कपूर को पेटा इंडिया 2018 की पर्सन ऑफ द ईयर बनाया गया सोनम कपूर को, ठीक है। तो या, याद रखिएगा इससे पहले जो दोस्तों अनुष्का शर्मा, डॉक्टर शशि थरूर और हेमा मालिनी को ये मिल चुका है, ठीक है। तो पशु समर्थन प्रयासों के लिए मिला है सोनम कपूर को। किस मंत्रालय द्वारा संगीत कला संगम का आयोजन किया गया? संगीत कला संगम का आयोजन किया गया दोस्तों मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा, ठीक है, ऑप्शन सी, ठीक है। मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है वर्तमान में? प्रकाश जावड़ेकर, ठीक है। तो याद रखिएगा संगीत कला संगम आयोजन मानव संसाधन विकास मंत्रालय। किसे कैबिनेट की नियुक्ति समिति द्वारा सीबीआई के लिए अतिरिक्त निदेशक पद के लिए पदोन्नत किया गया है? एम नागेश्वर राव जो वर्तमान में सीबीआई के डायरेक्टर हैं, इनके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा, ठीक है, एम नागेश्वर।
किस देश के राष्ट्रपति ने 2019 को सहिष्णुता का वर्ष घोषित किया है? तो ये किया है यूएई ने, ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात ने, जो राष्ट्रपति हैं शेख खलीफा नाहयान ने सहिष्णुता का वर्ष घोषित किया है 2019 को, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। दुनिया भर में ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाएं प्रदान करने के लिए किस देश ने अपना पहला संचार उपग्रह लॉन्च किया? तो ये किया है दोस्तों चाइना ने। किसने किया है ये संचार उपग्रह लॉन्च? चाइना ने किया है, आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दुनिया भर में ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाएं प्रदान करने के लिए किस देश ने अपना पहला संचार उपग्रह लॉन्च किया है? चाइना ने, ठीक है, तो ये आप जरूर याद रखिएगा, आपके आगामी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसे Skoch golden jubilee challenge award दो हज़ार अठारह सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों सुरेश प्रभु को, ठीक है, ऑप्शन बी। वाणिज्य और उद्योग मंत्री जो वर्तमान में सुरेश प्रभु को Skoch golden jubilee challenger award दो हज़ार अठारह सम्मानित किया गया, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, उनको जो है विशेष रूप से विद्युत क्षेत्र में सुधार के योगदान के लिए सम्मानित किया गया। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, छठे युवा नाट्य समारोह के छठे संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया दोस्तों नई दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाए, न्यू दिल्ली में हुआ ये, तो आपको याद रखना है। छठे युवा नाट्य समारोह के छठे संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ? न्यू दिल्ली में। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में सिलाव खाजा को जीआई टैग मिला है, ठीक है, सिलाव खाजा, तो ये किस राज्य की पारंपरिक मिठाई है? तो ये है दोस्तों बिहार की। कहाँ की है? बिहार की, ठीक है। जीआई क्या है ये? जियोग्राफिकल इंडिकेशन, यानी भौगोलिक संकेत। एक निश्चित दोस्तों ये जो भौगोलिक संकेत है, ये जीआई क्या है आपको बता दें कि एक भौगोलिक संकेत है। एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में 10 वर्ष से उससे अधिक समय से उत्पन्न हो रहे, निर्मित हो रहे उस प्रोडक्ट को ये मिलता है उस, ठीक है, तो आपको याद रखना है। ये जीआई टैग जो सिली सिलाव खाजा जो कि बिहार की पारंपरिक मिठाई, इसको जीआई टैग मिल गया है। इससे पहले दोस्तों बिहार में जो लीची है, शाही लीची, उसको भी जीआई टैग मिल चुका है। साथ ही साथ अभी राज पश्चिम बंगाल का जो रसगुल्ला है दोस्तों, उसको भी रसगुल्ला को भी जो पश्चिम बंगाल का जीआई टैग मिल गया है, ठीक है, तो आप याद रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला संगीत संग्रहालय किस स्थान पर स्थापित किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों भारत का पहला संगीत संग्रहालय ये स्थापित किया गया है तमिलनाडु में, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, तमिलनाडु में भारत का पहला संगीत संग्रहालय स्थापित किया गया है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2018 में RAILWAY कितने पुरस्कार जीते हैं? दोस्तों RAILWAY ने सत्रह पुरस्कार जीते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार दो अठारह में RAILWAY ने सत्रह पुरस्कार जीते हैं। परिवहन श्रेणी के तहत RAILWAY ने उप क्षेत्र रेलवे स्टेशन के लिए दस पुरस्कार प्राप्त किए हैं, ठीक है। और इसके अलावा इन तीन श्रेणियों में भाग लिया रेलवे स्टेशन, अस्पताल और संस्थान।
ठीक है, तो आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे हमारे current affairs जनरल अवेयरनेस के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चर्चित क्वेश्चन जो आपके आगामी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और यदि वीडियो ये पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ, चैनल को Subscribe जरूर कर लें। साथ ही साथ दोस्तों आप हमें फेसबुक पे जरूर फॉलो कर लें, वहाँ पे मैं hand written notes, previous year के क्वेश्चंस और उसके अलावा telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी का लिंक आपको मिल जाए तो उस लिंक क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।